हेलो एवरीवन, तो पिछली वीडियो में हमने मटेरियल ऐप के बारे में पढ़ा था, उसके अंदर थीम वगैरह, टाइटल या जो ये बैनर होता है डिब्बा का बैनर, वो कैसे हटाते हैं वो सारा हमने पढ़ा था। तो इस वीडियो में हम scaffold के बारे में पढ़ेंगे। तो बेसिकली scaffold क्या होता है? scaffold एक, एक widget होता है जो प्रोवाइड करता है visual, that creates a visual scaffold for material design widgets. तो हमने एक मटेरियल ऐप बना ली और उसके होम के अंदर कोई हम टेक्स्ट दे दें या कोई कंटेनर दे दें तो हमारा चल तो जाएगा, प्रिंट भी हो जाएगा, लेकिन उसके अंदर कोई भी डिज़ाइन नहीं होगी, कोई भी उसका मतलब थीम सही से नहीं होगा। तो इसके लिए हम scaffold यूज़ करते हैं, क्योंकि scaffold के अंदर पूरी डिज़ाइन होती है, पूरा मतलब डिज़ाइन विजेट्स होते हैं। तो उसके अंदर जो भी हम बॉडी बनाएंगे या ऐप बार बनाएंगे तो सबके आप अपने कलर्स होते हैं बाय डिफ़ॉल्ट फ़िल्टर के तरफ से, मतलब ये प्रोवाइड होते हैं हमें। तो scaffold के अंदर एक होता है बॉडी, जो ये हमारी एप्लीकेशन होगी, ये सारा हो गया। तो सबसे पहले मैं इसका डार्क थीम हटा लेता हूँ। तो ये बॉडी जो हो गई, ये जैसे वाइट जो स्क्रीन देख रहे हैं, ये पूरी हमारी एप्लीकेशन की एक बॉडी हो गई जो यहाँ पे हमने दी हुई है, ये scaffold के अंदर है। और ये इसके अंदर होता है ऐप बार। ऐप बार ये जो ऊपर वाला देख रहे हैं ना बार, ये इसको क्या बोलते हैं हम, ऐप बार बोलते हैं। तो scaffold के अंदर ये एक ऐप बार आ गया, एक बॉडी आ गई, और इसके अंदर एक होता है ड्रावर। ठीक है, ये ड्रावर ये क्या लेता है, widget लेता है। कौन सा widget? ड्रावर। तो अगर मैं इसको सेव करूं तो देखें ये इसका बाय डिफ़ॉल्ट आइकन भी आ गया और ये यहाँ पे ड्रावर हमारा ओपन भी हो रहा है। लेकिन इसके बारे में हम किसी और वीडियो में पढ़ेंगे। फ़िलहाल हम scaffold की जो आर्ग्यूमेंट्स जो इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं वो हम देखते हैं। तो जैसे मैंने ड्राइवर ऐड किया तो बाय डिफ़ॉल्ट इसका अपना आइकन भी आ गया ड्राइवर का। और इसके अंदर एक और होता है, सॉरी, बैकग्राउंड कलर। ठीक है, अगर कोई एक widget है जिसके बारे में आपको उसकी प्रॉपर्टीज़ याद नहीं है, या मतलब यहाँ उसको अंदर कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं, तो आप उस पर क्या करें, कंट्रोल स्पेस दबा दें, तो उसके अंदर जो भी प्रॉपर्टीज़ वगैरह होंगी वो सब आपके आगे शो हो जाएंगी। फिर वहाँ पे देख के आप देख सकते हैं कि कौन सी आपको यूज़ करनी है या कौन सी मतलब आपके आप उसको यूज़ करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या दूंगा, मैंने दिया बैकग्राउंड कलर। तो इस पर मैं होवर करूँ तो यह यहाँ पे क्या बता रहा है, कलर बता रहा है। तो जैसे मैंने इस पर होवर किया तो इसका टाइप क्या बता रहा है, कलर बता रहा है, मतलब यहाँ पे ये एक कलर लेगा। तो फिर कलर देने का तरीका क्या है कि कलर्स डॉट फिर कोई भी कलर का नाम दे दो, जैसे मैं यहाँ पे दे दूँ ग्रे। तो देखें ये जो हमारा scaffold था उसका पूरा कलर चेंज हो गया। तो एक कलर तो पूरा का चेंज हुआ है, लेकिन ये हमारा ऐप बार का कलर चेंज नहीं हुआ है। इसका अपना कलर होता है, इसकी अलग प्रॉपर्टीज़ वगैरह होती हैं। और scaffold के अंदर एक और प्रॉपर्टी होती है floating action button. तो जब भी आप कोडिंग करें तो इसकी जो स्पेलिंग की स्पेलिंग का ख़ास ध्यान रखें। स्पेलिंग की वजह से ज़्यादातर मिस्टेक्स होती हैं। जैसे यहाँ पे एफ छोटा लिखा हुआ है फ्लोटिंग, और एक्शन का ए बड़ा है और बटन का बी बड़ा है, तो ये आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टीज़ होती है ना, तो इनका रूल होता है जो भी उनके वर्ड होंगे ना, तो उनका जो पहला वर्ड होगा तो उसका जो फर्स्ट जो लेटर होता है वो स्मॉल में होता है। जैसे ये आप सारे देख लें, जैसे ये होम हो गया, बैकग्राउंड हो गया, जो इनके सारे वर्ड हैं, फर्स्ट वर्ड हैं, उनका फर्स्ट जो लेटर है वो स्मॉल में है। फिर आगे जो उसके वर्ड होते हैं ना, तो उनका फर्स्ट लेटर क्या होता है, कैपिटल होता है। तो ये इनका रूल है। तो वैसे आप जान जाएंगे कि ये क्या है, एक प्रॉपर्टी, एक आर्ग्यूमेंट ले रहा है। तो फिर अगर उसके अंदर उसके बाद ये कोलन देना लाजमी है, और लास्ट में तो कॉमा ज़रूर आता है। तो ये क्या है, हमने हमारा floating action button, ये एक प्रॉपर्टी है। ये क्या ले रहा है, ये एक widget ले रहा है। तो widget हम कौन सा देंगे, floating action button और ब्रैकेट। तो ये हमारा क्या होगा, ये एक ये हमारा widget हो गया है। ये क्या करेगा, ये यहाँ जो हमारा scaffold है, ये हमारी जो बॉडी है ना, तो यहाँ पे राइट साइड पे नीचे बॉटम में ये एक बटन आ जाएगा खुद ब खुद। ये मतलब वो फ्लोटिंग बटन होता है, floating action button. और इसके अंदर कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे ऑन प्रेस्ड हो गया, और इसको आप ब्रैकेट दे दो। और floating action button के ऊपर अगर आप इसको होवर करें तो यहाँ पे जो है, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये ये सारी इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं, ये सारे इसके आर्ग्यूमेंट्स हैं। तो ये लिखा हुआ है रिक्वायर्ड वॉइड फंक्शन, मतलब जो भी ये यहाँ पे जो भी इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं ये कोई भी रिक्वायर्ड नहीं है, वो कोई भी लाजमी नहीं है। लेकिन ये जो फंक्शन वाला है ऑन प्रेस्ड, वो लाजमी है। जैसे अगर मैं यहाँ से ये हटा लूँ तो देखें ये क्या एरर दे रहा है, और एरर लिखा होगा the named parameter on pressed is required, मतलब ऑन प्रेस ऑन प्रेस्ड पैरामीटर आपको देना लाजमी है। तो वो मैं ऑन प्रेस्ड ब्रैकेट्स और ये अगर ये नहीं देना चाहते तो आप इसको नल ही कर दें, क्योंकि ये ऑन प्रेस्ड एक फंक्शन लेता है और हम इसको फ़िलहाल यूज़ नहीं कर रहे तो इसको हमने नल कर दिया, मतलब हमारे काम का नहीं है, तो इसको हम फ़िलहाल यूज़ नहीं करेंगे कि बटन पे क्लिक करें तो क्या होगा, तो उसको हम बाद में देखेंगे। और इसका एक चाइल्ड होता है, जैसे यहाँ मैं दे दूँ चाइल्ड, फिर अगर मैं इसको चाइल्ड फ़िलहाल ना दूँ, फिर चाइल्ड को मैं हटा लूँ और इसको मैं सेव कर लूँ, तो देख सकते हैं कि ये हमारा एक बटन आ गया है। लेकिन ये सिर्फ ऐसे ही है, इसके अंदर कुछ लिखा हुआ नहीं है, ना इसके अंदर कोई आइकन है, ये सिर्फ ऐसे ही खाली एक बटन है। तो उसको हम एक चाइल्ड देंगे और चाइल्ड के अंदर मैं एक टेक्स्ट दे दूँ और इसमें लिख लूँ मैं एक ओके। तो देखिए ये यहाँ पे इसका प्रिंट हो गया। और अगर मैं इसको टेक्स्ट को हटा दूँ, कोई आइकन दे दूँ, तो उसका तरीका क्या है कि हम आइकन लिखते हैं, आइकन विजिट, और उसके अंदर आइकन्स डॉट, फिर भी कोई भी आइकन का नाम, ये देखो ये सारे आइकन्स आ गए। फिर यहाँ पे मैं दूंगा जैसे एड, तो यहाँ पे हमने एक floating action button क्रिएट किया है और उसको प्रॉपर्टीज़ दी है ऑन प्रेस्ड। तो जब भी आप floating action button क्रिएट कर रहे हैं तो ये ऑन प्रेस्ड, ये पैरामीटर, ये प्रॉपर्टीज़ देना लाजमी है, वरना ये आपका एरर देगा। तो फिर उसको अगर आप कॉल उस पर काम करना है कि जैसे आप बटन पे क्लिक करें तो क्या होगा, तो वहाँ पे आप यहाँ पे फंक्शन लगा के यहाँ कोई भी काम कर सकते हैं, लेकिन अभी मैंने इसको नल छोड़ दिया है। और उसका एक चाइल्ड है, चाइल्ड का मतलब क्या है कि floating action तो बन गया है, फिर उसके अंदर क्या हो, जैसे ये ब्लू वाला क्या है, ये एक बटन बन गया हमारा floating action button, लेकिन उसका चाइल्ड क्या हो, तो उसको हमने क्या दे दिया है, आइकन दे दिया है, आइकन विजिट। फिर उसके अंदर क्या लिखा है, आइकन्स डॉट एड। ये क्या करेगा, ये एड का जो होगा था ना प्लस वाला, वो आइकन यहाँ पे शो हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये यहाँ पे हमारा बटन बन गया है और उसका आइकन हमने प्लस वाला रख लिया है, आइकन्स डॉट एड। तो ये ड्रावर हो गया, ऐप बार हो गया और floating action button हो गया, या कोई ये एक आइकन हो गया, आइकन विजिट हो गया, या टेक्स्ट विजिट हो गया। तो इनके बारे में हम मज़ीद पढ़ेंगे आगे। तो इन सब विजिट्स के बारे में हम अलग-अलग से पढ़ेंगे, अलग-अलग से इन पे मैं एक वीडियोस बनाऊंगा जहाँ पे मैं पूरी तरह इनको एक्सप्लेन करूँगा, इनकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह को। तो इस वीडियो में सिर्फ scaffold के बारे में बता रहा हूँ, तो उसके अंदर क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे बैकग्राउंड कलर हो गया, ड्रावर हो गया, ऐप बार हो गया और floating action button हो गया, और इसके अंदर बॉडी हो गई, और इसके अंदर एक और होती है, वैसे तो काफ़ी हैं लेकिन जैसे बॉटम शीट हो गई और बॉटम नेविगेशन बार हो गई। तो इसको फ़िलहाल हम नहीं देखते, इस पर एक अलग हम वीडियो बनाएंगे, पूरा उसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा लेंदी हो जाएगा और थोड़ा कन्फ्यूजन पैदा करेगा।
तो यहाँ पे हमने अपना एक बटन बना दिया है, floating action button. इस पे भी मैं अलग वीडियो बनाऊंगा जिस पे अंदर इसकी पूरी प्रॉपर्टीज़ वगैरह कैसे यूज़ करते हैं, अगर बटन पे क्लिक करें तो फिर क्या होना चाहिए, वो सारा हम इस पे पढ़ेंगे किसी और वीडियो में। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।